है क्योंकि इसकी एक चम्मच Bee Pollen की ताकत होती है पाँच के जी दूध, पाँच के जी हरी सब्जी और पाँच के जी फल। तो उसको एक।
दोस्तों इस वीडियो को दबा के शेयर कर देना, क्योंकि मकसद है एक सफल किसान हमारे साथ होंगे और एक सही चीज़ ऑडियंस तक पहुंच पाए और आप भी अच्छा मुनाफा कमा पाए और लोगों को अच्छा स्वास्थ्य भी मिल पाए। तो आज इस वीडियो के अंदर हम इस दमदार प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे, ये क्या है, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, आप किस तरीके से इसका व्यापार कर सकते हैं। तो आप इनके साथ जुड़कर ये काम भी कर सकते हैं। सिंगल पीस में ये प्रोडक्ट मंगवाना चाहें तो आप इन प्रोडक्ट को भी मंगा पाएंगे। वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी दी जाएगी कि ये क्या है, इसके फ़ायदे क्या-क्या हैं, कौन-कौन इसको ले सकता है, किसकी इसकी एक्सपायरी डेट क्या है। बस वीडियो में आपको अंत तक बने रहना है।
Audio Jungle. Audio Jungle.
दोस्तों नमस्कार। तो आज हमारे साथ हैं एक सफल किसान जो कि पिछले 20 सालों से इस व्यापार के अंदर हैं और आज आपको एक बेहतरीन Business के बारे में बताएंगे और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। एक छोटी सी पूंजी के साथ आप इस काम को भी स्टार्ट कर पाएंगे। सबसे पहले जानते हैं प्रोडक्ट क्या है और इसके क्या-क्या बेनिफिट है। तो नमस्कार सर, सबसे पहले आप हमारी ऑडियंस को आपका परिचय दीजिए सर।
नमस्कार जी, सभी दर्शकों को मेरा राम राम। मैं Rakesh Choudhary, मधुमक्खी पालक किसान, और आपको आज मैं कुछ जानकारियां Bee Pollen के बारे में बताऊंगा कि बी Bee Pollen क्या होता है और आप कैसे खरीद सकते हैं।
ठीक है। और सर आपके फार्म की लोकेशन की बात करें तो कहाँ पर पड़ता है ये?
जी, गांव Sherpura है, ये तहसील भादरा है, जिला हनुमानगढ़ है और ये Rajasthan स्टेट में आता है।
ठीक है ठीक है। तो सर आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले Bee Pollen की। तो सबसे पहले हमारी ऑडियंस को ये बताइए Bee Pollen है क्या सर?
जी, Bee Pollen ये मधुमक्खियों का भोजन है
ठीक है
और ये मधुमक्खी जब फूल पे बैठती हैं तो ये फूल से पराग इकट्ठा करके लेके आती हैं। पराग के बहुत ही छोटे कण होते हैं और इसको इकट्ठा एक मधुमक्खी कोई ऐसी भगवान की कृपा है कि वो उसके पिछले टांगों में थैली बनी हुई होती है और वो जब उस पर घूमती है तो हज़ारों फूलों पे घूमती है तो एक मेथी के दाने के समान ये ढेर होता है और वो दोनों टांगों में चिपक के आता है और यही Bee Pollen है।
ठीक है ठीक। अच्छा अच्छा। तो सर ज़्यादातर लोगों के मन में ये बहम भी रहता है कि ये Bee Pollen जो है वो मधुमक्खी का मल तो नहीं है, क्या इसके अंदर सच्चाई है?
जी, ये सच्चाई से बहुत परे है मल वाली बात। तो ये मल नहीं है, ये पिछली टांगों में जो थैली बनी हुई होती है उसमें डल के ये फूलों का पराग आता है और मल मधुमक्खियाँ करती ही नहीं, उसके पेट पे ग्रंथियाँ बनी होती हैं जिससे वैक्स बाहर आता है।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो सर अब आप हमें ये बताइए इस Bee Pollen के फ़ायदे क्या क्या हैं, किस किस को ये फ़ायदा पहुंचा सकते हैं, किन किन बीमारियों के अंदर ये काम करता है?
जी, ये फ़ायदा हर वर्ग के व्यक्ति को पहुंचा सकता है, बच्चे से लेके बुजुर्ग, महिलाएं सभी इसको खाएं। और इसके फ़ायदे हार्ट में जो भी कोई प्रॉब्लम है उसके लिए, थायराइड के लिए, बीपी के लिए, हाइपरटेंशन जो भी कोई दिक्कत है जिसको जो टैबलेट खा रहा है उसके लिए, गैस के लिए, कब्ज़ के लिए, आंखों की रोशनी के लिए, बालों का झड़ना है उसके लिए, बॉडी में जहाँ भी पेन है उसके लिए, यौन रोगों के लिए, सब चीज़ों में ये फ़ायदा करेगा।
तो सर अब तो आपने बताया Bee Pollen के फ़ायदे, तो क्या कोई इसे स्वस्थ व्यक्ति भी ले सकता है और किस किस वर्ग का व्यक्ति इसे ले सकता है?
जी बीमार आदमी तो हर कोई भागता है हर चीज़ के लिए, दवाई के लिए, लेकिन फिट आदमी को ये ज़रूरी है कि वो अपनी भोजन की थाली का इसको हिस्सा बनाए ताकि कभी भविष्य में बीमार ना हो सकें, जो बच्चे से लेके बुजुर्ग तक इसको खाए।
अच्छा अच्छा।
जैसे बुजुर्ग है, बुजुर्ग आदमी पूरा खाना नहीं खा सकता, तो बुजुर्ग के लिए ये रामबाण है, क्योंकि इसकी एक चम्मच Bee Pollen की ताकत होती है पाँच के जी दूध, पाँच के जी हरी सब्जी और पाँच के जी फल, तो उसको एक चम्मच Bee Pollen खाने में कोई तकलीफ नहीं होगी और उसकी शारीरिक पूर्ति है जो हो जाएगी। तो बुजुर्ग के लिए तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। आप सुबह सुबह पाँच मिनट मंडूक आसन करके और ये Bee Pollen खा सकते हैं।
इसका
पाँच सात दिन में ये मैंने रिजल्ट देखा है।
तो सर मुझे ये बताइए, मान लीजिए किसी ने आपसे ये एक किलो, दो किलो, पाँच किलो ले लिया और इसका वो मान लीजिए एक दो महीने तक यूज़ नहीं कर पाया, तो इसकी एक्सपायरी क्या रहती है?
हम्म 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 जी नेचुरल चीज़ों की पहली बात तो एक्सपायरी डेट होती नहीं।
हम्म,
जैसे शहद है या Bee Pollen है और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो नेचुरल हैं। इसको जैसे हमने सुखा के नेचुरल तरीके से जो बंद कर रखा है वो बंद पड़ा रहने दें, जितना यूज़ करना है उसको खोल लें।
ठीक है,
आप इसको छः महीने रख सकते हैं, एक साल रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा।
ठीक है।
हाँ,
तो सर ये बताइए इसका नेचुरल प्रोसेस क्या है इसको बनाने का, Bee Pollen को?
नेचुरल प्रोसेस यही है जी, गिला आता है ये, और इसको सुखाने का तरीका ये है कि इसको छाँव में सुखाएं, इसको धूप भी ना लगने दें, और इसको पंद्रह दिन बीस दिन जितना भी सुखाना हो इसका मॉइस्चर कम करके और इसको पैकिंग की जाती है, जिससे कभी भी ख़राब नहीं होगा।
ठीक है, ठीक है। तो जो कंपनियां मशीनों के द्वारा इसको प्रोसेस करती हैं तो उसमें फिर क्या फ़र्क आ जाता है?
जी उसमें तो फ़र्क ही फ़र्क है कि भी एक तो ये जब हम इसको गर्म कर देंगे तो इसकी गुणवत्ता तो वहीं समाप्त हो जाएगी, ये नाम का Bee Pollen रह जाएगा, ये एक सरासरी धोखा हो गया।
ठीक है,
दूसरी बात जी, ये महीने दो महीने में तीन महीने में ये ख़राब भी हो जाएगा, क्योंकि अंदर मॉइस्चर रह जाता है, बाहर का कवर है वो ड्रायर से सूख जाता है, तो ये लाल होना शुरू हो जाएगा, खट्टा होना शुरू हो जाएगा।
हम्म,
ये प्रॉब्लम आती है रीसेलर हमसे अब जाके जो ड्रायर से सुखाया हुआ लेते हैं वो अब हमसे मांगते हैं कि आपका ख़राब नहीं होता। ये जी इसमें मेहनत लगती है और नेचुरल जो तरीके हैं उसी से सुखाएंगे तो ये ख़राब नहीं होगा।
बहुत बढ़िया। तो सर आप हमें ये बताइए, आप मधुमक्खी से और क्या-क्या प्रोडक्ट बनाते हैं?
जी मधुमक्खी से एक तो Bee Pollen हो गया, शहद हो गया, बी वैक्स हो गया, रॉयल जेली हो गई, परपोलिस हो गई, ये चीज़ें बनती हैं जी।
ठीक है, ठीक है,
और जितनी भी बनेंगी वो नेचुरल तरीके की हैं और हर आदमी को नेचुरल पहुंचाने का हम काम कर रहे हैं। और ये हमारा एक मिशन है कि हर व्यक्ति को अच्छा स्वास्थ्य मिले और हर आदमी तक नेचुरल चीज़ पहुंचे, ताकि उसको पता चले कि भी नेचुरल चीज़ें होती क्या हैं और अच्छा स्वास्थ्य जिए।
कोई आपके साथ इन जुड़कर इनको रीसेल करना चाहे, इन प्रोडक्ट को आगे बेचना चाहे, इनके रिजल्ट उनको अच्छे दिखते हैं, और या कोई फार्म आपसे लगवाना चाहे तो क्या वो भी पॉसिबल है?
हम्म। जी, फार्म लगवाना भी पॉसिबल है और हमसे जुड़ के अगर ये रीसेल करना चाहता है, Business करना चाहता है, तो भी इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसमें हमारी रिक्वेस्ट यही रहेगी कि जो भी हमारे से जो नेचुरल तरीके का जो भी प्रोडक्ट है वो ले, तो वो नेचुरल तरीके का ही आगे दे। इसमें ऐसा नहीं है कि भी दो पैसे के लिए किसी ज़िंदगी के साथ में खिलवाड़ कर दे। ये मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि जैसा है वैसा ही आगे भेजें।
बहुत बढ़िया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको एक शानदार स्टोरी देखने को मिली होगी। इन प्रोडक्ट को आप सिंगल पीस में ख़रीदना चाहते हैं तब भी आप इनसे मंगवा सकते हैं, या इनको आगे रीसेल करना चाहिए बल्क क्वांटिटी के अंदर खरीद के तो आप वो भी पॉसिबल है। मधुमक्खी से रिलेटेड कोई आप Business करना चाहते हैं, फार्म लगवाना चाहते हैं, वो सारी जानकारी आप सर से ले सकते हैं। इनका नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है, नाम एड्रेस पता वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। पिछले 20 साल से इस लाइन के अंदर काम कर रहे हैं और एक सफल किसान है, नेचुरल तरीके से प्रोडक्ट बनाते हैं और काफ़ी अच्छी इनकी डिमांड है, पूरे भारतवर्ष के अंदर इन प्रोडक्ट को ये भेज रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको एक शानदार वीडियो देखने को मिली होगी। मिलते हैं नई वीडियो में नई Business आइडिया के साथ। और एक बार फिर से आपको बोलना चाहूँगा, ज़िंदगी में आप कुछ ना कुछ सीखते रहें, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद। जय हिंद, जय भारत।
जी।